पहले कॉलर है रतन जी स्वागत है आपका नमस्कार सर जी नमस्कार सर जै बारत जै भारत जै भीव जी सर मैंने दो तीम दिन पहले आप प्रस्न पुछा था है एक महिला लड़की इसका मेंस बंद हो गया तो आपने कहा था कलॉंजी का सिर्का चिने के लिए और हल्दी दो चुटकी कर तो सर बोग प्रोड़की का सिर्का तो नहीं मेरे पास अबलेबल है को जैतून का सिर्का क्या क्या कर सकता है जी और और ये दो चुटकी आपने कई एक महिने के लिए हल्दी बोला था तो पानी में पिना है और सर मेरा एक प्रोब्लम है पहले भी बोल चुका हूँ कि प्रोस्टेक मेरा बढ़ा हुआ तो आप मेरे तिशाप का प्रोब्लम नहीं है सर्था ना मेरात में उपता हूं ना दिन में दस बार जाता हूं कुछ नहीं सर्था लेकिन लाट में कई गत्रा बच जाता है वो मेरे साथ समस्या कर ला है लगता मेरा वो समस्या वही है सब्सक्राइब चीके ठीके आप अपना फोन मत काटिएगा और हमारे मीडिया कर्मी को नंबर दी दीजे अपना आज कर एक महीम चल लही है जो लोग दूसरों की सेवा कर रहे हैं और अपना खुद भी फायदा जिन लोगों ने उठाया है उससे हमारे मीडिया कर्मी संपर्क करते तो अप आपने बहुत सेवा किये लोगों की उकर रहे हैं और सवाल बता ही जी कलॉन जी की जगे जैतुन के सिरके का इस्तमाल हो सकता है अगर अचली है तो आप कलॉन जी की जगा जैतुन का सिरका इस्तमाल कर सकते है प्रोस्ट्रेट की प्राबलम है जी दीए प्रोस्ट्रेट की problem की कैफियत होती है और जिस तरह से आप कैफियत बताते है उसकी तरह से इलाज बताते है तो दीए एक अच्छा नुस्खा है जो मैं बार बार बताता हूँ और वो तरह तरह से बताता हूँ एक तो वो के अलसी आदा चमच हलका सा बुनी हुई अलसी आदा चमच और यह लाजबनती आदा चमच और एक चुटकी यह गौन चिलगोजा यह एक खुराक रोज ले लिया करें यह नुस्खा आप जैसे रोगियों के लिए है बस एक खुराक पूरे दिन में ठीक है अगर किसी को पेशाब अवरूद होता है तकलीफ से आता है मुश्किल से आता है तो इसमें एक चुटकी नमक जैतुन के पानी के साथ ले और इसमें एक चुटकी कथा काने का कथा होता ना जो पन्वारी पान पर लगाता है एक चुटकी वो भी डाल ले तो वो तकलीफ जो बहुत मुश्किल से पशाव आता है और जलन होती है काफी परिशानिया होती है तो ये उसके लिए पशाव में कोई जखम हो उसके लिए पशाव की नाली में जखम हो जाते हैं इन्फेक्शन हो उसके लिए और वो हो जाता है जलन यानि सुजाक एक मरस है सुजाक तो पशाव के नाली के अंदर जखम हो जाते हैं तो ये उसके लिए भी है तो ये एक नस्का बहुत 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 यानि बीमारियों में काम करता है यही नुस्खा अगर खुनी बावासीर में ले लिया जाए तो वो भी बहुत फाइदा करता है लेकिन इस नुस्खे को बावासीर की सुरत में दूस से लेना ज़रूरी है अगले कॉलर हैं दिल्ली से हैं दयावती जी स्वागत है आपका मैम नमस्कार मैम जी नमस्कार कैसी है आप मैं तो बहुत अच्छी हूँ से जवरेती आप कहती है जी हम भी अच्छे हैं नमस्कार भाई साब स्वागत आपका जयाहिन दयावती बहन का देखिए इस एलजा तो आपसे मुलाकात भी करिया ही आप भाई साम मेरी इच्छा थी आप भी आजाते पर एकदम प्रोग्राम होगा दो गंटे पैने फोन आया तो मैं एजाज़ देखिए मका चलो आजाओ पर मतलब नेरी अंदर की इच्छा ना भरी नी मुझे खाना भी बनाना था इनके लिए खिलाना था वो खाई स्पूरी वही नहीं सारी अस्पे से अच्छा और सवाल बताईए आज कल तो सवाल मतलब मैं इतनी खुस हूँ ना सब मैं बता देती हूँ मैं एक बात बोलना था थी बस ट्यार दिन की जिन्दगी असी खुसी में काट ले मत किसी का दिल दुखा जर्ब सब के बात ले कुछ नई साथ गाना एक नेकी की श्युआ कर भला होगा भला गात ये बांद ले बस भाई साहँ मेरी सब एक इच्छा रागि आप से मिदने की और मैं एक दिन खुब खुब बनाई वाहिसाब दुआ है कुछ रहो अच्छे से और सब जवेटी भी अच्छी रहे ये भहिया सब के लिए दूआ मांगरी सब खुछ रहे अच्छे से पूरी टीम बोट अच्छा लगा मुझे बोट अच्छा बोट अच्छा थैंक यू आई जा तो आपकी बड़ी तारीफ कर रही तो इसने बताया कि आपने कुछ पैसे भी दिये हैं इसको अब मैं इससे कह रहा हूँ आधे मुझे दे दे मैं तबरुक की तरह रखूँगा उसे खर्च नहीं करूँगा कभी यह तो खर्च कर देगी लेकिन मैं वो प पैसे नहीं देता था और एक बार मेंरी एक बहर ऋने पैसे दिये तो मैंने कई साल गाई का दस साल, पंद्रह साल, वो खर्ची नहीं की है, पिर एक बारा हो गया कि मेरे पास पैसे ही नहीं थे बच्चा बीमार पड़ गया तो उस वक्त वो पैसे बहुत काम आया है और बहुत याद आ गई वो बात और रहिए आप से मलाकाश जरूर होगी कभी ना कभी और ये इतनी तारिफ कर रही है आप से ज्यादा आपके खाविन की आपके प इत्मिनान इन लोगों को हुआ आप से मिलकर और मुझे तो इत्मिनान था कि आप के जो बहुत इंप्रेस्ट होंगे मैंने इनको कहा था कि यह बहुत अच्छी लेडी हैं शायद उस इलाके में एक से ज़्यादा इतने अच्छे लोग ना हो हाकीम साब हमने तो वो डायरी भी दयावती जी से मांगी थी जो उन्होंने आपके एक एक नुस्किय उन्होंने लिख्यों हैं यकिन है न हकीम साब एक नहीं हजारों नुस्कियों ने लिख्यों हैं और एक प्रॉपर डायरी उन्होंने बना रखी है और दीकि यही तो निशानी है जी यह सबूत है इस सच्चे हैं जिनके अंदर और बाहर से एक से हैं हम एहले दिल का जाहिरो बातिन जुदा नहीं दिल भी जुका दिया है जहां सर को खम किया तो जो लोग अंदर बाहर से एक से हैं वो बहुत प्यारे लोग हैं भगवान को पसंद है और जो भगवान को पसंद है उनको इंसान पसंद करें या न करें बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए बिलकुर अगले कॉलर है हमारे साथ पतैपूर से अशोग जी स्वागत है आपका हालो हाँ जी सर हाँ नमस्कार सर हमारे गाल ब्लेजर में पथरी है कितनी बढ़ी है सर नमस्के सर कितनी बड़ी पत्री है अब नमस्के सर बूलिए बात करी आप टीवी का वॉल्यूम कम कर लिजे कितनी बड़ी पत्री है थीक जी जी ऑच देखिए बड़ी पत्री का निकलना मुम्किन नहीं होता तीन चार एम एम की अगर पत्री हो तो वो निकल सकती है लेकिन आप कोशिश कर लें बादा नहीं करता में बिल्कुल भी तीन चार एम एम की हो तो उसका आसानी से निकलना मुम्किन है हलांके किड्नी में कितनी भी बड़ी पत्री हो तो वो निकलना आसान होता है तो एक नस्खा है आप लिख लें जैतून का तेल और जैतून का सिरका खाने वाला तेल एक मालिश वाला होता है वो नहीं तीन चम्मच जैतून का तेल और तीन चम्मच जैतून का सिरका असली एक गिलास पानी में मिलाएं और ये सुबह खाली पेट पी लें और इसके बाद एक गिलास पानी और पी लें बस एक खुराक रोज लें और चार दिन तक लें अगर उसको निकलना होगा तो निकल जाएगी नहीं तो आप बस चार दिन लेकर इसे छोड़ सकते हैं और जिनको 3-4 mm की पत्री है वो ज़रूर कोशिश करें और वरना फिर अगर ना निकले इस से तो फिर ऑपरेट भी करा सकते हैं यमना नगर से हैं अनीता जी स्वागत है अवाज आरी है आपको मेरी हां जी आवाज आरी है आपको नमस्ते जी नमस्कार मैं वो मैं मेरे को ना बुखार रहता है पांच है महींने से उम्र कितनी है आपकी चारी साल और मेरी गुडिया को ना कच्चा मन रहता है ठारा साल की है और खाना निपच्टा उसको खाना नहीं पच्टा मतलब बताईए इसका हम जी जैसे खा लेती है ना तो वो कच्चा मन सा रखता है तो पच्टा ही नहीं है शरीज में पेट में उपर आता रखता है ठीकी ठीकी जे आप दोनों के लिए एक ही नुसखा वो इस्तिमाल करें दोनों को फाइदा मम्किन है नुसखा भी बड़ा सा मामूली सा है आपके किचन में खाने का सोडा जैसे मीठा सोडा क्याते हैं एक चुटकी लें और एक चुटकी नमक जैतून असली असली नमक जैतून ये दो गिलास पानी मिलाकर आप लोग एक बार पिया करें दिन में किसी भी वक्त खाने से पहले खाने के बाद आप भी ले खुराक और बच्ची को भी दें दोनों के लिए बहतर है आप इसे लेना शुरू कर सकते हैं चले अगले कालर हैं हमारे साथ स्वागत है आपका सर आपको मेरी आवाज मिल पा रही है पूछी मैं विदर्ब महाराश से बोर रहा हूँ तो प्रकाश राटोर बोर रहा हूँ मेरी उम्र 65 साल है म्यादम मेरा बच्पन चे हाड कम जोर है और मेरे पल्त रेट पच्पन है इसलिए मैंने आपके डाक्टर लोगों चे फोन लगा के बताया और उनोंने मुझे नुस्का बताया एक लिटर लसून का रफ एक लिटर निम्बू का रफ एक लिटर अजरक का रफ और एक लिटर जैतुन का शिरका माईने बुला है ओं मिला के तीन तीन चम्मच सुबेरे शाम ले रहा हूँ मेरे को 50% ज्यादा आराम मिला है वहाद बहुत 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 बहुत. बताना और दूसरी बनती है वो 45 साल की है उसे दो महीने से शुगर बढ़ी है उसके लिए नुसका बताना ठीक है और मेरी 65 साल है मुझे मोसम बदल दे ऐलर्जी होती है मैडम कैसी ऐलर्जी सर्ब तो उसके लिए महीने माजूम के आर बुला है पंदरा दिन पही लेच ठीक ह हाँ तो वो माजूम के आर अभी चालू है मेरा और कल मैंने वो जयतुन का शिर्का भी बुलाया डबल चे तो शिर्का और ये साथ में लिया तो चलता किया ये पूछने ताब मेरे बुद बहुत सजन इंसान है बहुत समल के बहुत समझा के बात किया और भगवान भी आप को बहुत पसंद करता है आपकी जो बच्पन से तकलीफ थी दिल की कमजोरी की और पल्स की उसमें पचास परसंट फाइदा दे दिया इतनी जल्दी जब तक पूरी तकलीफ ना जाए आप ये नस्खा लेते रहें और माजून आर केर आप ले सकते हैं और माजून आर केर आ हार मूँ लें जो आपके पास है गरम पानी से लें दिन में एक बार ये बहुत ज़रूत हो तो रात को सोते समय भी ले सकते हैं लेकिन ये जब भी लें गरम पानी से लें और दूद ना पियें पानी से लें गरम पानी हो या इस को खाने के बाद चाय पी सकते हैं गरम गरम महारास में चाय बहुत अच्छी मिलती है, मुझे मालूम है, मैं रहा हूँ 20-25 सार वहा हूँ, एक पिशंट को माइग्रेन है, एक को शुगर है, अच्छा देखिए, जिनको शुगर है, उनको यह जो आप नस्खा लेते हैं, यह दे सकते हैं, तीन-तीन चम्मच, यह जो आप जतुन के सिर्के वाला नस्खा लेते हैं, यह तीन-चम्मच सुबा, तीन-चम्मच शाम, उनको दे सकते हैं, उनकी दवाओं के साथ, तो बहुत कंट्रॉल करता है यह शुगर को भी, और जिनको माइग्रेन है, उनके लिए देखिए, एक ऐसा करें, एक तो यह साइज, और ऐसे, देख लीजा, यह एक्सरसाइज तीन-तीन मिनिट करनी है, एक साथ नहीं कर पाएगी बच्ची, तो कहें कि पूरे दिन में तीन-तीन मिनिट यह कर ले, इंसाफ से, इमानदारी से, गड़ी देखकर, अक्सर हम दो-चार बार करते हैं, सोचते हैं, तीन मि लोग जानते हैं, नकली न दे दें, चिलगोजे का गौन आता है, गौन यह गम, गौन चिलगोजा, यह मटी आले कलर का होता है, जैसे मिटी होती न, ऐसे कलर का होता है, एक चुटकी गौन चिलगोजा, और लें, और वो खा लें, बस एक चुटकी, पूरे चौवीस घंट में एक चुटकी खाना है और एक चुटकी नमक जेतुन और एक चुटकी खाने का सोड़ा दो गिलास पानी मिला कर इस दो गिलास पानी से रात को सोते वक्त ये गौन चिलगोजा चौविस घंटे में बस एक खुराग दिया करें डॉक्टरों की दवाएं भी दे सकते हैं आपको फाइदा होना मुम्किन है